Hi welcome to my channel. इस पार्ट में समझेंगे Profit and Loss, क्योंकि इसके पिछले वाले पार्ट में आप समझ चुके होंगे cost price and selling price. तो what is profit and what is loss, और इससे रिलेटेड जो है शुरू के जो फार्मूलाज हैं वो क्या हैं और कैसे अप्लाई करेंगे हम क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, वो पूरा कॉन्सेप्ट जो है समझेंगे इस वीडियो में। समझिएगा ध्यान से। यहाँ मैंने तीन स्माइली बनाया है जिसमें से बीच वाला काफी इंपॉर्टेंट है, बी। हमें फोकस करना है केवल इसी पर। ये तीन मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि यहाँ पर कोई ट्रांजेक्शन हो रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ मान लीजिए एक प्रोडक्ट है, ठीक है, let suppose this is a product P. अब इसको जो है खरीदा जा रहा है, तो इन्होंने क्या किया, जो ए है पर्सन ए, इन्होंने इसे खरीदा। अब ये बताइए, जो पी को खरीदेंगे पर्सन ए, तो जितने में खरीदेंगे उसको बोलेंगे कि C P, C P of A. तो एपी ने क्या, ए, क्या किया पर्सन ए ने, इस प्रोडक्ट पी को C.P. में खरीद लिया, मतलब कि Cost Price, ठीक है। अब ये क्या करेंगे, बेचेंगे किसको, पर्सन बी को। अब यदि आप ये सेल करते हैं पर्सन बी को, तो इनके लिए वो S.P. होगा, चाहे जितने में भी बेचेंगे। तो मतलब मान लीजिए कि C.P. इन्होंने खरीदा, हम कुछ ले लेते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। मान लीजिए इन्होंने खरीदा टेन रुपीज में ये कोई चीज जो भी है व्हाट एवर, और इन्होंने पर्सन बी को बेचा ट्वेल्व रुपीज में, ठीक है। तो ट्वेल्व रुपीज में जब बेचा इन्हें, तो ये जो S.P. और C.P. जो है ना, हम बोलेंगे कि पर्सन ए का जो C.P. है वो टेन रुपीज है, पर्सन बी, पर्सन ए का ही जो S.P. है वो ट्वेल्व रुपीज है। मतलब इस ए पर्सन के लिए ये दोनों है, C.P. और S.P., ये दोनों पर्सन ए के लिए ही यूज होता है, ठीक है। और यदि इन्होंने बेचा है बी को, तो बी ने खरीदा होगा ना, तभी तो बेचे होंगे। तो जब बी ने खरीदा होगा ए से, तो जितना S.P. होगा ए के लिए वही होगा ए, वही होगा C.P. बी के लिए। मतलब ट्वेल्व रुपीज में इन्होंने इनको बेच दिया इसी प्रोडक्ट को, तो ट्वेल्व रुपीज बेचा मतलब कि ये C.P. हो गया, C.P. हो गया इनके लिए, किसके लिए, बी के लिए। और बी ने जब खरीदा इसको ट्वेल्व में, तो इसको C.P. बोलेगा ये खुद, ट्वेल्व रुपीज में मैंने खरीदा, ये मेरा Cost Price है। कौन बोलेगा, पर्सन बी बोलेगा। तो पर्सन बी के लिए, जो कि स्माइल कर रहा है, <laughs> पर्सन बी के लिए ट्वेल्व रुपीज हो गया Cost Price, क्योंकि ये खरीदा है किसी से, ठीक है। अब ये क्या करेंगे कि फिर से बेचेगा ये पर्सन बी किसी पर्सन सी को, अब ये जब यदि बेचेंगे उसी प्रोडक्ट को किसी पर्सन सी को, तो जितने बेचेंगे उसे बोलेंगे S.P. ऑफ बी, मतलब बी का ही S.P. बोला जाएगा, Selling Price. मतलब मान लीजिए इन्होंने बेच दिया फिफ्टीन में, फिफ्टीन रुपीज़ में, ठीक है, तो फिफ्टीन रुपीज़ में बेच दिया, तो ये जो C.P. और S.P. है ना, जो यहाँ पर मैंने लिखा है, वो अब पर्सन बी के लिए ही है, क्योंकि पर्सन बी खुद कर रहा है, खुद वो खरीद रहा है, खुद वो बेच रहा है, तो किसी एक पर्सन से रिलेटेड ये दोनों C.P. और S.P. होते हैं। तो देखिए इस पर्सन ए के लिए भी C.P. S.P. है, ये जब बेच दिया तो इसके लिए भी, बी के लिए भी C.P. S.P. है, और किस तरह से रिलेटेड है समझिए ध्यान से, यहाँ पर देखिए ध्यान से कि क्या हो रहा है। अब देखिए समझिएगा, अब यदि पर्सन बी सेल कर दिया सी को, तो S.P. जो इसका होगा पर्सन बी का, वही C.P. होगा पर्सन सी के लिए, मतलब C.P. कितना हो जाएगा इसका फिफ्टीन रुपीज। और यदि ये किसी को बेचते हैं फाइनली तो वो S.P. होगा। अब जितने भी बेचेंगे, अब ये जाने पर्सन सी, इनकी बात ही हम नहीं करने वाले, हम केवल बात करेंगे पर्सन बी की, और इसी से रिलेटेड समझेंगे क्या हो रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने देखा कि पर्सन ए, पर्सन बी और पर्सन सी, इन तीनों के लिए या किसी भी अलग-अलग एक पर्सन के लिए चार कॉन्सेप्ट होते हैं। हमेशा Cost Price होगा जब वो खरीदेगा कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई एक पर्सन, और यदि वो बेचेगा तो Selling Price होगा। और यदि Cost Price और Selling Price किसी पर्सन के लिए यूज हो रहा है दोनों, तो उसमें दो कॉन्सेप्ट यूज होते हैं और इनएविटेबली बिल्कुल जरूर यूज होंगे, और वो या तो Profit में होंगे या लॉस में होंगे। मतलब कोई यदि खरीद रहा है और बेच रहा है तो या तो उसका लॉस होगा या Profit होगा, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि Profit और लॉस दोनों ना हो, न्यूट्रल हो, मतलब कि ना Profit हो ना लॉस हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन हम यहाँ पर Profit और लॉस की बात कर रहे हैं, तो मतलब ये सोचेंगे कि Profit या तो हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है। लेकिन एक केस ये भी बनता है कि या तो ऐसा हो सकता है कि Profit भी ना हो और लॉस भी ना हो, क्योंकि वो जितने में खरीदा उतने में बेच दिया, तो कहाँ से लॉस हुआ या फिर Profit हुआ, दोनों उतना ही हुआ, मतलब कि कुछ नहीं किया उसने। लेकिन यहाँ पर हम सोचेंगे Profit और लॉस के कॉन्सेप्ट को। तो जब भी C.P. और S.P. एक पर्सन से अटैच होता है तो वहां पर Profit या लॉस जरूर आता है, ठीक है। यदि अब यहां पर केस क्या है, Profit कब होगा, Profit कब होगा, what is Profit? जब S.P., जब Selling Price जो है से, अ, C.P. से ज्यादा हो, जब Selling Price Cost Price से ज्यादा हो जाए तब होता है Profit. Profit तब होता है जब S.P. क्या हो, S.P. जो है ग्रेटर हो जाए C.P. से, मतलब जितने में खरीदी जा रही है उससे ज़्यादा में बेच दें तो बोलते हैं हम Profit हो गया और S P is greater than C P. ठीक है, तो this is called profit. Profit मतलब लाभ, कितना मतलब फायदा हुआ। आप देख सकते हैं कि ये जो बी के लिए फायदा कितना हुआ। अब बताइए बी कितना फायदा में है। देखिए जितने में बेचा है ये फिफ्टीन रुपीज़ बेच दिया ये, और खरीदा था कितने में, Cost Price कितना था, ट्वेल्व रुपीज़। दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो आपको पता चलेगा कि Profit क्या है। मतलब एक्चुअल में जो Profit होता है ना वो डिफरेंस होता है किसके किसके बीच में, S.P. और C.P. के बीच में। तो जो भी बड़ा रहेगा उसी में से माइनस करेंगे C.P. को, उसी में से मतलब माइनस करेंगे दूसरे वाले को। Difference between the S P and C P is called profit, या फिर लॉस का भी वही डेफिनेशन है, difference between C P and S P. लेकिन केस ये है कि Profit के केस में S.P. ज्यादा होगा C.P. से, मतलब कि आप जो है Profit की वैल्यू निकाल सकते हैं, Profit का एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं यदि आप S.P. में से माइनस कर दें C.P. को, तो दिस ये जो है एक बन जाता है फार्मूला। ठीक है, Profit बराबर S.P. माइनस C.P. तो इस केस में बताइए इस पर्सन बी को कितना Profit हुआ, तो हम ले सकते हैं कि Profit फॉर पर्सन बी कितना हुआ, तो हम करेंगे C, S P minus C P तो कितना निकलेगा, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व करना पड़ेगा, फिफ्टीन रुपीज में से माइनस करना पड़ेगा ट्वेल्व रुपीज, तो माइनस करेंगे कितना आएगा, थ्री रुपीज, मतलब थ्री रुपीज का Profit हुआ है। क्लियर। लेकिन इस फार्मूले से हम तीन और फार्मूले निकाल सकते हैं। देखिए यदि आपको यहाँ पर देखिए क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ना आपको कुछ और भी इंटरनल कॉन्सेप्ट जानना पड़ता है जो बहुत जरूरी होता है, और वही हम लोग इग्नोर कर देते हैं। इस कारण से आप सब सोचते हैं कि मुझे क्वेश्चन आता ही नहीं है। क्यों नहीं आता? क्योंकि आप कुछ और भी कॉन्सेप्ट भूल जाते हैं या फिर कोई बताता नहीं है। तो समझ जाइए यहाँ पर, समझिए ध्यान से, Profit इस फार्मूले में Profit है, S.P. है और C.P. है, तीन चीजें दी हुई हैं। इन तीनों में से कोई भी दो यदि पता रहेगा तो तीसरा फाइंड कर सकते हैं आप। तो केवल यही फॉर्मूला आप याद रखेंगे तो एक और फॉर्मूला बना देंगे आप। यदि आपको C.P. निकालना रहेगा तो C.P. को लेफ्ट में भेजिए और Profit को राइट में भेजिए, तो आप जो है C.P. निकाल लेंगे। मतलब C.P. बराबर हो जाएगा, S.P. तो वही रहेगा, इसको हम लोग नहीं ट्रांसपोज कर रहे हैं, और Profit को इधर ले रहे हैं तो माइनस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा Profit, Profit, ठीक है। मतलब कि C.P. बराबर S.P. माइनस Profit, ये भी एक फॉर्मूला बन गया, ठीक है। जब C.P. निकालना हो, C.P. यदि निकालना हो, यदि S.P. और Profit पता हो तो, और इसी से एक और फॉर्मूला बन सकता है, और वो कौन सा बनेगा, S.P. के लिए। तो S.P. यदि निकालना हो तो क्या करना पड़ेगा, तो S.P. निकालने के लिए C.P. को भेजना पड़ेगा लेफ्ट हैंड साइड में, तो Profit में C.P. क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, क्योंकि माइनस यहाँ पे, तो लेफ्ट में जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। मतलब कि C.P. में यदि हम ऐड कर दे Profit को तो S.P. आ जाएगा और ये एक फॉर्मूला और बन गया। तो ये एक ही फॉर्मूले से जो है दो फॉर्मूले और निकल गए, आपको रटना नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि केवल एक फॉर्मूला रट लीजिए, ये वाला profit is equal to S P minus C P, और ये ट्रांसपोज करने वाला कॉन्सेप्ट जानते रहिए, कैसे ट्रांसपोज करके आप दूसरा निकाल सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी इन तीनों में से दो पता रहेगा तो आप तीसरा फाइंड कर सकते हैं। ये आप एकदम पूरी तरह से क्लैरिटी बना, बना लीजिए यहाँ पर, ठीक है। अब चलते हैं लॉस पर। जब लॉस होगा तो क्या होगा, लॉस कब होगा, when, when will be the loss, when जब क्या होगा, S.P. जो है छोटा होगा C.P. से, मतलब S.P. Selling price जो है कम होगा Cost Price से, मतलब कि जब बेचोगे आप तो कम प्राइस में बेच रहे हो जितने में आप खरीदे थे उसके कंपैरिजन में। जैसे कि यहाँ पर किसको लॉस हो रहा है, किसी को लॉस हो रहा है, किसी को लॉस नहीं हो रहा, सब लोग Profit में हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए टेन रुपीज़ में खरीदे थे, ट्वेल्व रुपीज़ में बेच दिए, तो Profit इनको भी हो रहा है, यहाँ भी Profit हो रहा है, बी को तो Profit हो रहा है, ट्वेल्व रुपीज़ में खरीदे थे और फिफ्टीन रुपीज़ में बेच दिए, और इनको जो कुछ पता ही नहीं है, तो यहाँ पर हम लोग घाटा कर लेते हैं सी का, ठीक है। देखिए यहाँ पर कैसे हम लोग करेंगे इसका लॉस, हमें क्या करना पड़ेगा कि यहाँ फिफ्टीन रुपीज़ में यदि इन्होंने खरीदा, C.P. इनका क्या है, सी का फिफ्टीन रुपीज़, तो बेचने के लिए हम क्या करते हैं कि इनका घटा देते हैं, मतलब इन्होंने खरीदा है फिफ्टीन रुपीज़ में, तो हम इनको बेचने के लिए राजी कर लेते हैं टेन रुपीज़ में। तो मान लीजिए कि ये सी जो पर्सन है वह टेन रुपीज़ में बेच दिए, तो इनको लॉस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि S.P. क्या है, C.P. से कम है। और ऐसे भी समझ में आपको आ रहा होगा कि मान लीजिए खरीदे हैं फिफ्टीन रुपीज़ में, मतलब ज़्यादा पैसा दिए हैं ना, अब बेचेंगे तो इनको कम पैसा मिलेगा, तो खरीदने में ज़्यादा पैसा दे दिए हैं और और बेचने में कम पैसा मिल रहा है, इसका मतलब कि इनको घाटा हुआ ना, लॉस हुआ, that is the loss. मतलब S.P. जब लेस रहेगा C.P. से तो लॉस निकलेगा। और लॉस का एक्चुअल जो डेफिनेशन होता है वो ये होता है difference between S P and C P. तो यहाँ पर यदि C.P. बड़ा है तो डिफरेंस जब निकालेंगे तो C.P. में से माइनस करेंगे S.P., क्योंकि डिफरेंस निकालने के लिए हम बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करते हैं। मतलब यहाँ पर जो फॉर्मूला बन जाएगा वो बन जाएगा आपका loss is equal to C P minus S P. ये फॉर्मूला बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे आप। और यहाँ से आपको जो है दो फॉर्मूले और निकलेंगे यहाँ से, जैसे मैंने बताया था यहाँ पर ऊपर वाले में लॉस, C.P. और S.P., ये तीन क्वांटिटीज हैं जो इस इक्वेशन में हैं। इन तीनों में से कोई भी दो पता रहेगा तो आप तीसरा फाइंड कर सकते हैं। जैसे यहाँ से हम S.P. निकालना चाहें तो S.P. आप निकाल पाएंगे यदि आप सी, यदि S.P. को ट्रांसपोज करते हैं लेफ्ट में और लॉस को ट्रांसपोज करते हैं राइट में, तो मिल जाएगा C.P. में से यदि माइनस करेंगे लॉस को तो मिल जाएगा ये फॉर्मूला, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला एक और मिलेगा जब हम C.P. निकालेंगे। तो C.P. निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, S.P. को भेजना पड़ेगा लेफ्ट हैंड साइड में, तो मिल जाएगा S.P. पॉजिटिव हो जाएगा और प्लस लॉस। मतलब कि C.P. निकालने के लिए S.P. में यदि लॉस को जोड़ देंगे तो हमारा C.P. आ जाएगा। ओके, ये तभी आप करेंगे, ये तीनों फार्मूला तभी लगाएंगे जब आपको लॉस हो रहा हो। आपको पहले पहले मतलब फोकस करना है कि S.P. बड़ा है या C.P. बड़ा है। यदि S.P. बड़ा होगा C.P. से, मतलब यहाँ पर S.P. यदि बड़ा आ गया C.P. से, तो तुरंत आपको Profit निकालना है और Profit के तीनों फार्मूले आप यूज कर सकते हैं, ये सोचना है। यदि आपको ये लगा कि S.P. जो है छोटा है C.P. से, तो तुरंत समझिए कि लॉस हुआ है और लॉस के लिए ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, loss is equal to C.P. minus S.P. Clear? तो आपको समझ में आ गया होगा। तो ये पार्ट खत्म होता है। अब हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे परसेंटेज कॉन्सेप्ट, मतलब Profit और लॉस को परसेंटेज में कैसे कैलकुलेट करते हैं। Thank you so much for watching. Next part जरूर देखिएगा ताकि आपका क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट बन जाए। बाय।